सभी भाई भेनों को जैश्री राम दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर घर परिवार के किसी सदस्य को पहले से कोई नकरत्मा कुड़जा की समस्या है कोई प्रेतवाधा है तो क्या घर में जो छोटे वच्चे होते हैं जो अपने मुँसे कुछ बोल कर भी बता नहीं पाते क्या उनको भी इस प्रकार की कोई समस्या हो सकती है जब वो रोते हैं बिना बात के या खाना पिना बंद कर देते हैं बच्चे दूद नहीं पीते या कुछ खाते पीते नहीं है तो माबाब को इस तरह की बहुत टेंशन हो जाती है कि कहीं मेरे बच्चे को तो इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि क्या बच्चों को समस्या होती है और अगर होती है तो किस प्रकार के उपाई करने चाहिए देखिए प्रेत बाधा नहीं लगती क्योंकि प्रेत बाधा किसी ना किसी कर्म बंधन के करण ही किसी वैक्ति को परिशान करती है अगर किसी को लगता है कि वो बेवजा किसी इस तरह की चीस से परिशान हो गया है तो यहां इस वीडियो के माध्यम से हम जवाब दे रहे हैं कि कोई ऐस कर्म बंधन शेश रह गया जो व्यक्ति आत्मा जन्म नहीं ले पाई उन्होंने आपको एक नकरत्मा को उर्जा के रूप में परिशान करना शुरू कर दिया तो यहां इस चीज़ का जवाब बहुत मैं क्लियर कर दे दूँ कि जो बच्चे अभी कर्म बंधन के अंतरगत नहीं आए हैं उनको इस प्रकार की समस्या नहीं हो सकती चाहें वो रात को रोते हों दूद पीना बंद कर देते हों खाना पीना बंद कर देते हों इसमें से किसी प्रकार की समस्या को उनसे जोड़के ना देखें लेकिन फिर भी माबाप के मन में एक प्रशन रहता है घर परिवार के लोगों के मन में एक प्रशन रहता है कि अपने बच्चों के लिए कुछ ऐसा करा जाए कि वो इन सभी चीजों से सुरक्षित रहें और जब भी उन्हें कोई दिक्कत होती है तो वो नकारत्मा को उर्जा से ही इसे जोड़कर देख लेते हैं अगर पहले से घर में कोई समस्या है तो तो बच्चों को क्या हो सकता है बच्चों को देखो नजर दोश लग सकता है ज्यादा से ज्यादा जपट्टा लग सकता है चपट्टा लगने का मतलब यह है कि थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, चणिक दिक्कत, इसका मतलब यह नहीं है कि उसके शरीर में कोई प्रेतरम गया, चणिक दिक्कत हो सकती है, इसके लिए आपको बच्चे के लिए क्या करना चाहिए, अपने घर परिवार में क्या उप सबसे पहला मैं आपको बहुत प्राची नुपाय बताता हूँ जो सभी घर के बुजर्ग लोग करते थे आज मैं फिर बता देता हूँ आप रुई की बाती को लंबी बाती बनाईये और सरसो के तेल में भिगो लेजिये और बच्चे के सरसे लेके पैर तक इसे तीन बार, सात बार या 21 बार उतारिये बच्चों को जदा दिक्कत नहीं होती इसलिए तीन बार उतारना ही बच्चों के लिए बहुत होता है और तीन बार जब आप उतारें तो अपने इस्ट का मंत्र पढ़कर उतार लें ठीक है और उसके बाद इसे चीम्टे पर रकर जला दें इससे बच्चे का नजर दोश हट जाता है इस जो रूई की बाती से हम नजर दोश का उतारा करते हैं इसका क्या मतलब होता है कि बच्चे का जो औरा होता है वो थोड़ा कमजोर होता है बच्चे के परती सभी लोग बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं तो औरा थोड़ा मलिन हो जाता है और जो रूई की बाती से हम करते हैं सरसो के तिल में भिगो के तो बच्चे का औरा बिल्कुल साफ हो जाता है और औरा साफ होने के कारण आपका जो बच्चा होता है हसने खिलने लगता है और कोई छोटी मोटी उसे परिशानी हो गई होती है तो वो समाप्त हो जाती है इसके अलावा हम बच्चे के लिए क्या कर सकते हैं? इसके अलावा आप बच्चे के उपर से सिंपल कपूर, सिंपल जो कपूर होती है चाहें वो भीमसैनी कपूर हो या कैसे भी कपूर हो उसको बच्चे के सर के उपर से तीन बार या साथ बार घुमा करके एक मिट्टी के दीपक में या किसी बरतन में अपने इश्ट देव के नाम से जला दें, कि यधी मेरे बच्चे को किसी परकार का कुई नजर्दोश लग गई हो, कोई मलिन्ता लग गई हो कोई बच्टा लग गया हो, तो उसे आप दूर कर दें, इस परकार से आप कपूर का उतारा कर सकते हैं वो सबसे ज़दा जुड़ा होता है उनकी माता के साथ तो ऐसे में जो उनकी माता होती है उन्हें बच्चे को दूद पिलाते समय बच्चे के लिए कुछ खाना बनाते समय अपने इश्ट के मंतर का जाप जरूर करना चाहिए देखिए अगर कोई स्त्री खाना बनाते समय वैसे भी किसी मंतर का जाप करती रहे मानसिक तोर से तो वो मंतर का जाप उस खाने में भी चला जाता है जो जो वैक्ति उस खाने को खाता है उसके अंदर अगर कोई negative energy है तो उसको भी असर होने लगता है और धीरे धीरे वो भी समाप्त होने लग जाती है तो ऐसी माताएं जो अभी अभी उन्होंने संतान को जनम दिया है बच्चे छोटे हैं वो जरूर दूद पिलाते समय उनके लिए खाना बनाते समय उनके लिए मंतर जाप करते रहें और अपने इस्ट से उनकी सुरक्षा के लिए प्रातना जरूर करते रहें जरूर करें उ जो बीज मंतर है पंचाक्षरी मंतर है उसका जाप निश्यत तोर पर कर सकते हैं बच्चों के लिए हमारे यहां विशेश तोर पर बाल नजर रक्षा कवच मिलता है जिसे हनुमान जी के मंतरों से सिंद्ध किया जाता है अगर आप चाहे तो उनके लिए यह मंगा सकते हैं बागी लास्ट में वीडियो में मैं यही कंकुलूट करना चाहूंगा कि अपने बच्चे की बहुत जदा चिंता ना करें जो भी माता है पिता है वो अपने उपाय पर ध्यान दे अपने मंतर जाब पर ध्यान दे अपने उतारे पर ध्यान दे बच्चों के लिए जो मैंने दो तिन छोटी मोटी चीजे बताई वही आपको अपने बच्चों के लिए करनी है और अपने इस्ट से प्रातना करनी है माताओं को विशेश तोर पर अपने बच्चे को दूद पिलाते समय और कुछ भी खाना बनाते से मैं जाब करते रहें और मैं आपको ऐसा आश्वाशन देता हूँ कि आपके बच्चों को कोई दिक्कत नहीं होगी तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलेंगे इसी तरह की जानकारी के साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए जैश्रीराण